राम राम जी, कैसे हैं आप सब? आप सबका आपके अपने channel village life with Seema में स्वागत है। और ये संडे का व्लॉग है जो आज आएगा और आज सुबह में ही मैं इसकी एडिटिंग कर रही हूँ। और इस टाइम पे सुबह के साढ़े नौ बजे थे और हम जा रहे हैं हमारा जो शहर पड़ता है वहाँ पे। हमें डॉक्टर के पास जाना है क्योंकि मेरा जो दर्द है वो बढ़ता ही जा रहा था, कम नहीं हो रहा था बिल्कुल भी। तो हमने सोचा कि चलो दो चार टेस्ट करवा के देख लेते हैं, कम से कम जो मन का जो बहम है वो तो निकल जाएगा, क्योंकि कोई कुछ कह देता है, कोई कुछ कह देता है और फिर वही बातें हमारे दिमाग में बार बार आने लग जाती हैं। तो इस वजह से और और आप लोग देख ही सकते हो कि सब कुछ कितना सुनसान लग रहा है, कोई भी दुकान नहीं खुली है, कुछ भी नहीं, मतलब सड़कों पे बस लोग तो थे इस टाइम पे, क्योंकि सुबह में ग्यारह बजे से पहले अपना जो सामान लेके सब्जी वगैरह लेकर के आते हैं और जो भी घर की ज़रूरत रसोई का सामान होता है वो लेकर के आते हैं। तो बस वही लोग थे और दो ही दुकानें थी, या तो जो सब्जी की जो रेहड़ी थी दुकानें थी वो खुली थी और या फिर जो ग्रोसरी की जो हमारी दुकान होती है वो खुली थी, जहाँ से हम ग्रोसरी शॉपिंग करते हैं। दो ही दुकानें खुली थी और तीसरी कोई भी दुकान ऐसे नहीं थी कि भाई खुली हुई थी। और यहाँ पे हम हॉस्पिटल में पहुँच चुके हैं, तो ये पर्ची कटवा रहे हैं और सबसे पहले गए थे हम जो आई चेक करवाई थी हमने वहाँ पे। और बस यहाँ पे जो आई चेकअप है वो हो चुका है, ये दवाई ले रहे हैं। और बस उसके बाद हमने बाकी जो टेस्ट करवाने थे अपने वो करवाए और ज़्यादा टाइम हमें नहीं लगा क्योंकि इतनी भीड़ नहीं थी, तो जाते ही हमारा नंबर आ गया था हर जगह पे ही, तो इस वजह से थोड़ा सा ही हमें टाइम लगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगा। तो बस यहाँ पे मैं घर पर आ चुकी हूँ और इस टाइम पे लगभग साढ़े दस का ये टाइम था, तो थोड़ी देर लेटी और उसके बाद मैं यहाँ पे अपना जो पोछा लगाने का काम है वो कर रही हूँ, क्योंकि मैं झाड़ू निकाल के गई थी लेकिन पोछा मैं नहीं लगा पाई थी। ये बोल रहे थे कि सुबह में अगर हम जल्दी जाके जल्दी आ जाएं, क्योंकि ग्यारह बजे के बाद फिर टोकना शुरू कर देते हैं और ग्यारह बजे के बाद बंद भी हो जाता है, तो सुबह सुबह में ही जाना पड़ता है, जो भी सामान भी लेकर के आना पड़ता है और जहाँ भी जाते हैं। तो इस वजह से मैंने सोचा कि चलो कोई बात नहीं, काम तो आने के बाद भी हो जाएगा, फिर वहाँ पे दिक्कत हो जाती है, बार बार रोकना टोकना शुरू कर देते हैं। अब सुबह में इतना कोई नहीं टोक रहा था किसी को भी। और यहाँ पे बस जो मेरा पोचा है वो लग चुका है और नारियल लेकर आके आए थे, तो ये जो नारियल है उसको छील रहे हैं ऊपर से, मतलब कि काट रहे हैं, क्योंकि ये बोल रहे थे कि शायद नारियल पानी से आराम मिल जाए, नारियल पानी पी के देख लो। लेकिन मुझे ये जो नारियल पानी है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, बिल्कुल भी मुझे इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता, अजीब सा लगता है। क्योंकि जब बच्चे हुए थे तो तब भी लेकर के आते थे, लेकिन मुझे नहीं अच्छा लगता, बस मैं मजबूरी में पी लेती हूँ।
Run away, run away. And I know, and I know, and I know I'm right now. We can change anything and make it better together. Now we're strong, don't question it. The truth will break your chains, we have the key. Open your eyes and see.
We are the
और मैंने आज भी पीने की कोशिश की, लेकिन बहुत अजीब सा हो गया था, थोड़ा सा दो चार घूंट पीने से ही। तो बहुत अजीब लग रहा था, मेरे से नहीं पिया गया। और इस लड़के को ये हो रखा था कि इसमें पाइप लगी हुई थी तो कि ये जूस है, तो इस चक्कर में ये बार बार मांग रहा था और पाइप से इससे पिया नहीं जा रहा था, तो मैंने गिलास में डाल दिया है कि गिलास में अच्छे से पी लेगा और ये पी गया था, पता नहीं <laughs> कैसे इसको अच्छा लगा होगा इसका टेस्ट इस वजह से। तो बस उसके बाद लग गई थी मैं अपने काम पर। और सबसे पहले इस बाल्टी में मैंने पानी ले लिया है और उसमें डाल लिया है थोड़ा सा नमक और फिर उसमें जो मैं फ्रूट लेकर के आई थी उनको अच्छे से धो करके रखूँगी, क्योंकि आप लोगों को भी पता है आजकल जो बीमारी चली हुई है उससे डर लगा रहता है और ज़रूरी भी है, क्योंकि जो थोड़ी सी लापरवाही भी हमारी जो जान है उसका ख़तरा बन सकती है। और काफ़ी सख्ताई हो रखी है हर जगह पे, शहरों में भी और गाँव में भी। गाँव में भी तो फिर भी लोगों का काम कुछ ऐसा होता है, दिखते हैं गलियों में, और शहरों में तो बिल्कुल ऐसे सब दरवाजे बंद करके ऐसे बैठे हुए थे, बिल्कुल सुनसान लग रहा था सब कुछ। और जो रेहड़ी वाले थे वो भी एकांत में कहीं पे, मतलब कहीं कोने में या फिर गलियों में उन्होंने जो रेहड़ी लगा रखी थी दूर दूर, ऐसे नहीं था जैसे पहले होता है, मतलब एक साथ में लगा लेते हैं। और जहाँ पे हम सामान लेते हैं, रसोई का जो सामान है यानी ग्रोसरी शॉपिंग करते हैं, उस दुकान पे भी भीड़ बिल्कुल भी नहीं थी। बाहर खड़े हुए थे जिनको सामान लेना था और बस बारी बारी से जिसकी बारी थी वो अंदर जा रहा था। तो थोड़ा सा अच्छा लगता है लोगों को जागरूक देख कर के भी, हाँ थोड़े से तो लोग जागरूक हैं इस बारे में। और बस यहाँ पे जो सामान मैं लेकर के आई थी तो उसको डालूँगी। गुड़ चने लेकर के आए थे हम, और जो सौंफ और मिश्री है वो, तो बस जो गुड़ और चने हैं वो भी मैंने डिब्बे में डाल कर रख दिए हैं, क्योंकि अच्छे होते हैं और अगर खून की कमी हो तो फिर तो और भी अच्छा होता है खाना। और बस जो सौंफ और मिश्री है वो भी मिला करके मैंने रख दी है। और अपना ये काम निपटाने के बाद मैं सो गई थी, काफ़ी टाइम तक मैं सोई। और इस टाइम पे शाम के तीन बज चुके हैं और मैं यहाँ पे तैयारी कर रही हूँ पकोड़े बनाने की। तो बस सब्ज़ी तो रखी हुई थी और मुझे पता था शाम को कढ़ी बनानी है, तो फिर ये वैसे जाएगी तो मैं इसी की बना लेती हूँ। और सब्ज़ी डाल ली है मैंने इसमें और जो बेसन था वो डाल लिया है। और एक मैंने जो प्याज था बड़े साइज़ का वो अलग से काट लिया, क्योंकि पकोड़े में प्याज अच्छा लगता है काफ़ी। और बस अब उसके बाद मैं यहाँ पे अपने जो सूखे मसाले हैं, धनिया डाला था और लाल मिर्च डाली थी और जो थोड़ी सी हल्दी भी मैंने डाल ली थी, लेकिन सब्जी में भी हल्दी थी और सब्जी ही ज़्यादा थी, बेसन तो काफ़ी कम था, तो थोड़ा सा जो आ, मतलब कि हल्दी थी वो ज़्यादा हो गई थी। बस मैं मसाला डाल रही थी तो साथ में डल गई है, लेकिन कोई बात नहीं, इतना भी नहीं था कि मतलब कि टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं था, लेकिन कलर थोड़ा सा ये लग रहा था। और बस यहाँ पे जो तेल है वो डाल लिया है और मैं देख रही थी कि तेल गर्म हो चुका है या नहीं, तो यहाँ पे जो हमारा तेल है वो गर्म हो गया था अच्छे से। और अब मैं बस जो पकौड़ी है वो इसमें डाल दूँगी छोटी छोटी सी। और जो आटा था वो मैंने मतलब इस तरह से बनाया था कि ना ज़्यादा टाइट था और ना ही ज़्यादा पतला था, बस बीच सी का था और सब्ज़ी ज़्यादा थी, बेसन का था तो ऐसा कुछ नहीं था। और बस यहाँ पे जो अपने पकोड़े हैं वो तल लूँगी। और काफ़ी दिनों से मन हो रखा था और आराध्या भी बोल रही थी कि मम्मी कुछ बना दे। होता ही है बच्चे घर पे और लॉकडाउन पे तो यही हाल हो रखा है मेरे हिसाब से सभी के घरों का, कि जब हम सारे परिवार के सदस्य इकट्ठे होते हैं तो फिर ये होता है कि हम कुछ अलग अलग बना बना करके खाएं। तो बस इसी वजह से जो पकौड़े हैं वो मैंने बना लिए थे। और सब्जी रखी हुई थी, ज़्यादा टाइम नहीं लगा, क्योंकि अगर मैं सब्जी वैसे काटने पीटने का काम करती तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता, लेकिन इसमें तो थोड़ा सा भी टाइम नहीं लगा, बिल्कुल एकदम झटपट से बन करके तैयार हो गए थे। तो बस यहाँ पे जो बारी बारी से मैं अपने जो पकौड़े हैं वो तल लूँगी। और अब मैं सोच रही हूँ कि मैं नई नई जो रेसिपी है वो ट्राई करके देखूँगी कि अच्छी बनेगी या नहीं बनेगी। तीन चार दिन बाद एक जो नई रेसिपी है वो ट्राई करके देखेंगे कि कैसे बनती हैं, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें मुझे नहीं बनानी आती और ना मैंने कभी बनाई है। तो मुझे अब थोड़ा सा शौक हो रखा है कि मैं अलग अलग से बना करके देखूं, जैसे केक होते हैं और गुलाब जामुन होती हैं, रसगुल्ले होते हैं, जलेबी होती हैं, तो इस तरह की चीज़ें जो मिल्क केक होता है वो मैं बना करके देखूंगी अभी, क्योंकि बर्थडे पे ये केक तो वैसे तो लेकर के आएंगे नहीं, तो मुझे मैं सोच रही हूँ कि मैं घर पर ही बना करके देखूंगी दोनों तरह के केक कैसे बनेंगे, और अच्छे बनेंगे तो आप लोगों के साथ भी ज़रूर उसकी जो रेसिपी है वो शेयर करेंगे। तो बस यहाँ पे जो पकोड़े हैं वो मेरे सारे हो चुके हैं, तैयार हो चुके, तल लिए हैं। बस थोड़े से जो मीडियम साइज़ के या थोड़े से बड़े पकोड़े थे उनको मैंने हाथ से दबा लिया और उसको एक बार फिर दोबारा से मैं तल लूँगी, क्योंकि इससे एक तो हमें जो मन में हो जाता है कि थोड़ा सा कि कहीं कच्चापन ना रह गया हो तो वो दूर हो जाएगा और थोड़े से कुरकुरे से टाइप के भी हो जाएंगे। इस वजह से जो छोटे टाइप के हैं वो वैसे ही कुरकुरे होते हैं। तो बस यहाँ पे इन पकौड़ों को भी मैं निकालूंगी। और ये देखिए यहाँ पे जो पकौड़े हैं वो बन करके तैयार हो चुके हैं। और मैं बना करके आप लोगों को दिखाना भूल गई थी, लेकिन फिर मुझे याद आया कि मैंने आप लोगों को तो दिखाया ही नहीं। तो ये देखिए कैसे लग रहे हैं, बताना ज़रूर मुझे कमेंट करके। और आप लोग भी जो गर्मा गर्म पकौड़े हैं वो खा लीजिएगा। और बस भूख लगी हुई थी और ऐसी जो चीज़ें होती हैं वो गर्म गर्म ही अच्छी लगती हैं, ठंडी होने के बाद तो ये बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। तो बस मैं भी अपने जो पकौड़े हैं वो लेकर के बैठ गई थी। मैंने सोचा कि चलो पहले जो पकौड़े हैं वो खा लेते हैं, उसके बाद और काम करेंगे। और यहाँ पर मैं आप लोगों से पूछ रही थी कि आप लोग भी खा लीजिए, फिर मत बोलना कि सीमा आपने पूछा नहीं था। और बस जो पकौड़े खाने के बाद थोड़ी देर तक रेस्ट किया, एक तो अपने जो छुटमुट काम थे वो मैंने अपने निपटाए। और इस टाइम पे बज चुके हैं शाम के पाँच, तो मैं आ गई हूँ यहाँ पर अपनी जो कढ़ी है वो चढ़ाने के लिए। तो जो पतीला है वो मैंने रख दिया है और मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो चम्मच घी। और उसके बाद मैं डालूँगी यहाँ पे जो धनिया है वो और थोड़ा सा जो जीरा वो डाल दिया है।
और जीरा जो धनिया है वो अच्छे से हो चुके हैं मतलब तड़क चुका है तो उसके अंदर डाल दिया मैंने प्याज और प्याज और टमाटर को मैंने आज कद्दूकस कर लिया था। क्योंकि कढ़ी में जो कद्दूकस करके या जो बारीक प्याज है वही अच्छा लगता है। और लेकिन कद्दूकस करने में टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और बोरियत से भी आने शुरू हो जाती है। तो अब कई दिनों से मुझे हो रहा है कि हाँ मुझे चॉपर की ज़रूरत है और मेरे पास कमेंट भी आया था कि सीमा बेटा चॉपर ले ले, तो लेकर के आऊँगी मैं। अभी बस लॉकडाउन खुल जाए एक बार, इसी का इंतज़ार कर रहे हैं। और इसमें ये हो रखा कि जैसे बहुत सारे जो काम है हमारे वो रुके हुए हैं, तो बस ये खुल जाए तो उसके बाद लेकर के आएँगे जो चीज़ें लेकर के आनी है। और बस यहाँ पे जो प्याज डालने के बाद मैं डाल रही हूँ जो अदरक लहसुन का जो पेस्ट बना के रखा था वो, और मसाले हैं वो मैंने बीच में डाल दिए थे, आप लोगों ने देखे होंगे। और उसके बाद डाल दी मैंने तीन हरी मिर्च कट करके रखी थी वो, और टमाटर। और जो लाल मिर्च है आज मैंने वो नहीं डाली, सिर्फ जो कलर वाली मिर्च थी वो ही मैंने डाली है। और बस तब तक हमारा जो मसाला है वो अच्छे से पककर तैयार हो जाता है। उस टाइम तक अब अपना जो बेसन का जो घोल है वो तैयार कर लेंगे। और बेसन को मैं यहाँ पर हाथ से ही घोल रही हूँ क्योंकि अच्छे से घुल जाता है, फिर थोड़ी सी भी गांठें वगैरह नहीं रहती इससे। और बीच में मैंने जो हरी मटर थी वो भी डाल दी थी, क्योंकि इनको होता है कढ़ी बनाते हैं कि मटर डालो। सर्दियों में तो देखो ये होता है कि हमारे पास रखी होती तो हम डाल लेते हैं। मैं बोल रही थी कि क्या ज़रूरत है, लेकिन इनको होता है कि कढ़ी बन रही है तो भी मटर तो डालनी ही डालनी है। स्पेशल मटर लेकर के ज़रूर आते हैं जब कढ़ी बनती है। तो बस यहाँ पे जो मसाला होने के बाद मैंने अपना जो घोल था वो भी डाल दिया है और ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल दिया। और मैं एक उफान दिलाने तक ही बस जो गैस को तेज़ करती हूँ, उसके बाद मैं सिम कर देती हूँ। और सिम गैस पर काफ़ी टाइम तक मैं कढ़ी को पकने देती हूँ, क्योंकि कढ़ी जितनी ज़्यादा पकेगी कढ़ेगी उतनी ही ज़्यादा अच्छी बनेगी। और यहाँ
तो जो कढ़ी है वो मैंने बना करके रख दी है और चावल और रोटी मैं बाद में बनाऊँगी क्योंकि अभी बहुत सारा टाइम है। तो बस कढ़ी मैंने इसलिए बना दी क्योंकि टाइम था मेरे पास इस टाइम पे, तो मैंने सोचा कि चलो अब आप लोगों से मिल करके वीडियो का एंड कर देती हूँ, थोड़ी सी बातें कर लेती हूँ। और वीडियो काफ़ी लंबी चल रही, सुबह से ही चल रही है इस वजह से। और डॉक्टर के पास मैं गई थी, आइज वगैरह भी चेक करवाई हमने और भी सारे टेस्ट, तो सब कुछ नॉर्मल है, ऐसी कोई बात नहीं है। हाँ थोड़ा सा एच भी कम है, लेकिन सिर में दर्द मुझे लग रहा है कि शायद स्ट्रेस की वजह से ही है, क्योंकि कई दिनों से कुछ बातें हो जाती हैं आदमी के मन में, बार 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 वो आना शुरू हो जाती है, तो फिर हम कहीं ना कहीं तनाव में आ जाते हैं। तो इस वजह से ही मुझे सिर में दर्द है, लेकिन कोशिश करूँगी अपने दिमाग को फ्रेश रखने की। एक तो मतलब कि हमारे जो घर का जो सिस्टम था वो मतलब काफ़ी अच्छे से चल रहा था और एकदम से फिर सभी मतलब कि परिवार के मेंबर भी और जो हमारे पशु थे वो भी सब बीमार होने से टेंशन हो जाती है। तो भी सारे कमेंट मैसेज आ रहे हैं, इतना प्यार दे रहे हैं लोग कि दीदी आप कैसे हो, आपकी तबीयत कैसी है। कई दिन हो चुके हैं फिर भी वो अभी ऐसे ही कमेंट कर रहे हैं कि आपकी तबीयत कैसी है। हालांकि मैंने अभी नहीं बताया दो तीन दिन कि मैं, मेरी जो तबीयत थी वो ख़राब थी, फिर भी बार बार मैसेज आ रहे हैं कि तबीयत कैसी है, अब कैसे हो दीदी, ठीक हो जाओ, वीडियो का तो कुछ नहीं, वीडियो तो हम आप बाद में भी बना लोगे। और जो लोग हैं मुझसे व्हाट्सएप पे जुड़े हुए हैं उनका तो पूछो ही मत, बिल्कुल ये नहीं पता दिन में कितने मैसेज उनके ऐसे आते हैं। और कुछ लोग तो बहुत ही ज़्यादा प्यार कर रहे हैं, तो मैं आप सभी का दिल से शुक्रिया करती हूँ जो आप लोग मुझे इतना प्यार देते हो। और सच में आप लोगों का प्यार ही है कि मैं सच बताऊँ मुझे तकलीफ़ बहुत ज़्यादा थी, आज अब थोड़ा सा बेटर फील कर रही हूँ, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रही हूँ। तो ये सिर्फ आप लोगों का प्यार है कि मुझे मेरा मन नहीं लगता जब मैं प्यारे प्यारे कमेंट आप लोगों के नहीं पढ़ पाती हूँ, वीडियो नहीं डालती तो कमेंट नहीं आते, और कमेंट नहीं आते तो फिर मेरा मन नहीं लगता। तो इस वजह से वीडियो तो मैं डालती रहूँगी, लेकिन शायद दो तीन दिन अब आगे वीडियो ना आए क्योंकि थोड़ा सा घर का काम निपटाना और थोड़ा सा रेस्ट भी करूँगी इस वजह से। तो बस अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखना। और एक बार फिर से आप लोगों का सभी का दिल से शुक्रिया, क्योंकि कुछ लोग वो होते हैं जो जानते हुए भी इग्नोर कर रहे हैं इस टाइम पे। वीडियो सब देखते हैं, मुझे पता है, क्योंकि ये बातें अगर मैं कुछ यहाँ पे बोल देती हूँ ऐसा वैसा तो वो बात मुझे दोबारा सुनने को मिल जाती है कि हाँ ये बात थी। लेकिन अब ये मैं बात कर रही हूँ तो ये शायद किसी को नहीं पता है, इस तरह से मतलब कि व्यवहार किया जा रहा है। लेकिन कोई बात नहीं, जो भी है जैसा भी है अच्छा है, भगवान भला करें उनका भी। तो बस आप लोग अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखिएगा। और यही थी आज का ये वीडियो, आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और लाइक कर देना। वैसे आप करते हो, कोई ज़रूरत नहीं मुझे बोलने की, जो लोग जुड़े हुए हैं वो अच्छे जुड़े हुए हैं, लाइक भी करते हैं, कमेंट भी करते हैं और प्यार भी करते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं आप लोगों से किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान ज़रूर रखना।